लॉर्ड विलियम बेंटिक 1828 से लेकर 1835 तक इनका कार्यकाल रहेगा। विलियम कैंडविश बेंटिंक को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल का पद सुशोभित करने का गौरव प्राप्त है। जुलाई 1828 में बंगाल के गवर्नर जनरल का कार्यभार इन्होंने संभाला। व्यक्ति हैं मील और एक व्यक्ति हैं बेथलम। इनके विचारों से ये काफ़ी प्रभावित थे और कट्टर हिगलवादी या फिर उदारवादी इनको कह सकते हैं। भारत के गवर्नर जनरल के पद पर आसीन होने से पूर्व 1803 में वे मद्रास के गवर्नर भी रह चुके थे। उसी के समय में 1801 में माथे पर जातीय चिन्ह लगाने और कान में बालियां पहनने से मना करने पर वेल्लोर में सैनिक विद्रोह भी कर दिया गया था। बेंटिक के सामाजिक सुधारों की अगर बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण सुधार था सती प्रथा का अंत। गवर्नर जनरल जैसे कि विलियम बेंटिक से पहले के जितने भी गवर्नर जनरल थे, किसी ने भी इस क्रूर प्रथा को छेड़ने का प्रयास नहीं किया था। बेंटिक ने इस प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर 1829 में धारा 17 द्वारा विधवाओं के सती होने को अवैध घोषित कर दिया था। अपने प्रारंभिक क्षणों में ही कानून मात्र बंगाल प्रेसिडेंसी में लागू किया गया था, पर 1830 ईस्वी तक इसे बम्बई तथा मद्रास प्रेसिडेंसी में भी लागू कर दिया गया। राधाकांत जे देव जैसे रूढ़िवादियों ने सती प्रथा पर प्रतिबंध का विरोध किया, जबकि राजा राम मोहन राय और देवेंद्र नाथ टैगोर जैसे प्रगतिशील लोगों ने बेंटिक के प्रति आभार प्रकट किया और अंग्रेजी सम्राट को पत्र भी लिखे। इस प्रकार देवी देवताओं के सम्मुख नरबलि को बेंटिक ने बंद करवाया तथा राजपूतों में लड़कियों की शिशु हत्या पर भी प्रतिबंध लगाए गए। लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में ही ठगी प्रथा का प्रचलन जोरों पर था। चोर, डाकुओं व हत्यारों के समूह को ठग कहा जाता था। प्रायः निर्दोष तथा आरक्षित व्यक्तियों को ये लूट लिया करते थे। ठगी के कार्यों में लिप्त रहने वाले लोग अवध से हैदराबाद, राजपूताना तथा बुंदेलखंड तक में सक्रिय थे। बेंटिक ने कर्नल कर्नल स्लीमन तथा स्थानीय रियासतों की मदद से 1830 ईस्वी में ठगी को समाप्त करने हेतु एक अभियान छेड़ा। परिणाम स्वरूप अठारह ईस्वी के पश्चात संगठित रूप से ठगों का अंत हो गया। तो याद रखिएगा, ठगी प्रथा को अंत करने में विलियम बेंटिक का साथ दिया था कर्नल स्लीमैन ने। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सरकारी सेवाओं में भेदभावपूर्ण व्यवहार को खत्म करने के लिए 1833 में एक एक्ट लाए और उसकी धारा 87 के अनुसार जाति या रंग के स्थान पर योग्यता को ही सेवा का आधार माना गया। बेंटिक ने समाचार पत्रों के प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाते हुए उनकी स्वतंत्रता की वकालत भी की। विलियम बेंटिक समाचार पत्रों को असंतोष की रक्षा का अभिद्वार मानता था।
उसने मद्रास के सैनिक विद्रोह का उल्लेख करते हुए बताया कि कलकत्ता और मद्रास दोनों जगह पर ही स्थिति एक जैसी थी, किंतु मद्रास में विद्रोह इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ समाचार पत्रों की स्वतंत्रता नहीं थी। इस प्रकार विलियम बेंटिक भारतीय समाचार पत्रों को मुक्त करना चाहता था, किंतु 1835 ईस्वी में खराब स्वास्थ्य के आधार पर बेंटिक द्वारा इस्तीफा देने के कारण समाचार पत्रों को प्रतिबंध से हटाने का श्रेय जो है इनके बाद आने वाले गवर्नर चार्ल्स मेटकॉफ को मिल गया। अब बात करते हैं विलियम बेंटिक के शिक्षा के क्षेत्र में सुधारों की। तो शिक्षा के क्षेत्र में विलियम बेंटिक ने महत्वपूर्ण सुधार किए। उन्होंने शिक्षा के उद्देश्य एवं माध्यम दोनों पर गहरा अध्ययन किया। शिक्षा के लिए अनुदान का प्रयोग कैसे किया जाए यह विचारणीय विषय रहा। विवाद फंसा कि अनुदान का प्रयोग प्राच्य साहित्य के विकास के लिए किया जाए या फिर पाश्चात्य साहित्य के विकास के लिए किया जाए। प्राच्य विद्या के समर्थकों का नेतृत्व विल्सन और प्रिंसेप ने किया तथा पाश्चात्य शिक्षा पद्धति का समर्थन नेतृत्व करने वाले ट्रेवेलियन थे, जिनका समर्थन राजा राम मोहन राय ने भी किया था। अंततः इस विवाद के निपटारे के लिए मेकाले की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई, जिसके पाश्चात्य विद्या के समर्थन में अपना निर्णय दिया। उसने अपने विचारों को 2 फरवरी 1835 के सुप्रसिद्ध स्मरण पत्र में प्रतिपादित भी किया। अपने प्रस्तावों में मैकाले की योजना थी कि हमें एक ऐसा वर्ग बनाना है जो रंग तथा रक्त से तो भारतीय हो, परंतु प्रवृत्ति, विचार, नैतिकता तथा बुद्धि से अंग्रेज हो। मेकाले के विचार 7 मार्च 1835 को एक प्रस्ताव द्वारा अनुमोदित कर दिए गए, जिसमें यह निश्चित हुआ कि उच्च स्तरीय प्रशासन की भाषा जो होगी वो अंग्रेजी होगी। 1835 ईस्वी में ही लॉर्ड विलियम बेंटिक को कोलकाता में कोलकाता मेडिकल कॉलेज की नींव भी इन्होंने रखी। अब अगर बात करें शिक्षा के बाद वित्तीय सुधारों की, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सैनिकों को दी जाने वाली भत्ते की राशि को कम कर दिया। तो इस प्रकार से पहला वित्तीय सुधार किया। अब कलकत्ता में 40 मील की परिधि में नियुक्त होने पर भत्ते का आधा देय दिया जाना सुनिश्चित किया गया। बंगाल में भू राजस्व को एकत्र करने वाले क्षेत्रों को प्रभावकारी प्रयास किए गए। इसके साथ में अफीम के व्यापार को नियमित करते हुए इसे केवल बम्बई बंदरगाह से निर्यात की सुविधा दी गई। इसका परिणाम यह हुआ कि कंपनी को निर्यात कर का जो भाग था वो अब ज़्यादा मिलने लग गया था। इस कारण राजस्व में भी वृद्धि हुई। बात करते हैं बेंटिक ने कॉर्नवालिस द्वारा स्थापित जो प्रांतीय अपीली और सर्किट न्यायालय थे उनको बंद करवा दिया। इसका कार्य मजिस्ट्रेट तथा कलेक्टरों में उसने बांट दिया। न्यायालयों की भाषा पहले फारसी थी, तो अब फारसी के स्थान पर विकल्प के रूप में स्थानीय भाषाओं का प्रयोग की अनुमति विलियम बेंटिक ने दे दी। उच्च स्तर के न्यायालयों में अंग्रेजी का प्रयोग होने लग गया था। बेंटिक ने भारतीय रियासतों के प्रति तटस्थ बने रहने की नीति का पालन भी किया। हैदराबाद ले लो या बूंदी, जोधपुर, कोटा या भोपाल में बेंटिक ने अहस्तक्षेप की नीति का पालन किया।
परंतु 1831 ईस्वी में मैसूर तथा 1834 ईस्वी में कुर्ग एवं कछाड़ को अंग्रेजी साम्राज्य में शामिल भी बेंटिक ने किया। यह इसके हस्तक्षेप की नीति का पालन था। बेंटिक रूस के मध्य एशिया की ओर अग्रसर होने के विषय में जागरूक था। उसने रणजीत सिंह से मित्रता की तथा सिंध के अमीरों को एक व्यापारिक संधि के लिए मनाया। उसने काबुल के सिंहासन के लिए शाह शुजा का पक्ष लिया। 1833 के चार्टर्ड एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस प्रकार से 1833 में बंगाल का गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिक 1833 में भारत का पहला गवर्नर जनरल गया और इस प्रकार से लॉर्ड विलियम बेंटिक के बाद 1835 में आएंगे सर चार्ल्स मेटकॉफ।